दो हज़ार सोलह के विधानसभा चुनावों में ममता बनर्जी भारी बहुमत के साथ सत्ता तक पहुंची, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा है bjp अपनी पहुंच बनाती चली गई। पार्टी ने ममता दीदी की घेरेबंदी की है तो वहीं दूसरी ओर tmc में आपसी कलह भी उनकी चिंताएं बढ़ा रहा है।
bjp का टारगेट बिल्कुल साफ है, मिशन दो सौ प्लस, यानी इस बार लक्ष्य है कि पूर्ण बहुमत के साथ पार्टी सत्ता संभाले। जीत के रणनीतिकारों को मिशन दो सौ प्लस पर पूरा यकीन भी है।
दो हज़ार इक्कीस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी दो सौ सीट पार करेगी और सरकार बनाएगी, इस बात को हमको समझना। लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ है, लोग मोदी जी के साथ है, लोग आशीर्वाद देना चाहते हैं।
चुनावों के ऐलान से पहले bjp अध्यक्ष jp nadda ने चुनावी बिगुल बजाया, बंगाल फतेह का भरोसा भी जताया, तो दूसरी ओर ममता दीदी अपनी पार्टी की अंदरूनी लड़ाई से जूझती नजर आई हैं। दो हज़ार इक्कीस के चुनावी समर से पहले उनके मंत्रिमंडल के सहयोगी शुभेंदु अधिकारी ने साथ छोड़ दिया। ममता की नीतियों से उनका मोहभंग हुआ तो निशाना साधते हुए कुर्सी त्याग दी। लेकिन ममता से नाराज नेताओं का ये इकलौता नाम नहीं है। अब tmc विधायक और आसनसोल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन जितेंद्र तिवारी ने भी ममता के मंत्री फिरहाद हकीम को चिट्ठी लिखी है और अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
मैंने एक कॉन्फिडेंशियल चिट्ठी लिखा है। इस तरह का चिट्ठी मैं छः सात पहले भी लिख चुका हूँ और मेरी ये ऐसा मैंने नहीं सोचा था कि इस चिट्ठी को प्रेस के सामने ला दिया जाएगा, लेकिन प्रेस के सामने ला दिया गया, चिट्ठी को लीक कर दिया गया। इस शहर को हम लोग आगे ले जाना चाहते हैं, इस शहर को प्यार करने वाले हम लोग लोग हैं। कुछ बाधाएं थी जिसकी ओर मंत्री जी का ध्यान आकर्षित किया गया था, बस केवल इतना मामला है।
वक्त बताएगा कि सत्ता हासिल करने में कौन किसे नुकसान पहुंचाता है। वैसे bjp अपनी कारगर रणनीति को अमली जामा पहनाने में जुट गई है। अपनी अचूक रणनीति के लिए पहचाने जाने वाले चेहरे उस मोर्चे पर तैनात हो चुके हैं। इनमें पहला नाम है bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda का, अभी हाल ही में बंगाल दौरे से लौटे हैं। दूसरा नाम है गृह मंत्री amit shah का। उन्नीस दिसंबर को शाह दो दिन के बंगाल दौरे पर जा रहे हैं। तीसरा चेहरा है पार्टी के बंगाल प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय का, जो लंबे समय से बंगाल में पार्टी का आधार मजबूत करने में जुटे हैं। इस कड़ी में चौथा नाम है बंगाल bjp अध्यक्ष दिलीप घोष का। इन्होंने पार्टी को मजबूत बनाने में अहम भूमिका निभाई है। आखिरी अहम चेहरा है अरविंद मेनन का। मेनन बंगाल के ग्रामीण इलाकों में लंबे समय से bjp को मजबूत करने में जुटे हुए हैं।
यहां वेस्ट बंगाल में चार से चालीस पहुंच गए, अब अंतिम छलांग लगानी बाकी है और वह हम दो हज़ार इक्कीस में आप लोगों के आशीर्वाद से लगाएंगे। यहाँ ममता जी की सरकार को उखाड़ फेंकेंगे और कमल खिलाएंगे इस बात को।
bjp के लिए छोटी से छोटी लड़ाई भी बहुत बड़ी है और ये तो बंगाल का चुनाव है। पार्टी को मंजिल तक पहुंचाने के लिए अब खुद amit shah बंगाल दौरे पर जा रहे हैं। उन्नीस और बीस दिसंबर को वो पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे, कई कार्यक्रमों में शामिल भी होंगे। ये bjp की आक्रामक चुनावी रणनीति का हिस्सा ही है। ममता bjp के इरादे भांप चुकी हैं, उसी को करारा जवाब देने के लिए वो अपना अभियान भी तेज कर चुकी हैं। अभी वो उत्तर बंगाल के दौरे पर हैं। bjp के ख्वाब को चकनाचूर करने के इरादे से वो अलीपुरद्वार, कूच विहार, सिलीगुड़ी, दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी में चुनावी सभाएं करने वाली हैं। कोलकाता से मनोज्ञा लोईवाल के साथ आज तक ब्यूरो।